Hello guys, welcome back to Profit Diaries by Huraira Malik. This is our seventh lecture of taxi and limo dispatching. तो आज हम देखेंगे रिक्वायरमेंट्स एंड इन्वेस्टमेंट कि हमारी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए और हमारे पास इन्वेस्टमेंट कितनी होनी चाहिए कि हम ये स्टार्टअप ले सकें। तो आज इस लेक्चर में इन सारे सवालों का जवाब मैं आपको देने लगा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट्स भी आ रहे थे, बहुत ज़्यादा डी एम भी आ रहे थे कि भाई इन्वेस्टमेंट का बताओ, इन्वेस्टमेंट का बताओ, एल एल सी चाहिए नहीं चाहिए, हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए, यह सारा कुछ आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे डिटेल से। देखो भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं बेसिक रिक्वायरमेंट्स। जब मैं बात करता हूँ बेसिक रिक्वायरमेंट की तो उसमें क्या चीज़ें आती हैं। उसमें सिंपल सी चीज़ें आती हैं, आपका कंप्यूटर आ जाता है, आपके पास एक अच्छा सा हेडफोन होना चाहिए, आपके पास एक कैमरा होना चाहिए। कैमरा कौन सा? वेब कैम, क्योंकि आपकी जो मीटिंग्स होती हैं ना, आपके जो कंपनीज़ होती हैं, आपकी जो एजेंसीज़ होती हैं, ट्रांसपोर्ट एजेंसीज जो कि यू एस ए के अंदर हैं, वो आपके साथ वीडियो कॉल्स करती हैं, हफ्ते के बाद भी कर सकती हैं, महीने के बाद भी कर सकती हैं, वो आपके साथ एक जूम मीटिंग अरेंज कर सकती हैं। तो इस वजह से आपको वेब कैम चाहिए। तीन चीज़ें हो गई। उसके बाद आपको एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन चाहिए। उसके बाद पाँचवें नंबर पे आपको एक डायलर चाहिए। मैं यहाँ पे हैंडसेट की बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे फ़ोन की बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे यू एस ए की सिम की बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे डायलर की बात कर रहा हूँ। डायलर डिफरेंट आते हैं, रिंगर सेल आता है, इस तरह के डिफरेंट जो आपके पास डायलर्स आ जाते हैं, ए फ़ोन भी आ जाते हैं, आप उनमें से कोई भी डायलर ले सकते हो। ईजी बात है, कोई मुश्किल बात नहीं है। तो ये चार से पाँच जो है ना बेसिक चीज़ें हैं जो कोई भी आप बी पी ओ कर रहे हो ना बिजनेस, तो उसके अंदर आपको चाहिए ही चाहिए। कंप्यूटर हो गया, स्ट्रॉन्ग इंटरनेट कनेक्शन हो गया, हेडफोन हो गया, उसके बाद वेब कैम हो गया, उसके बाद आपके पास एक डायलर हो गया। तो ये बेसिक नीड्स हैं। बिज़नेस स्टार्टअप करने से पहले आपको ये चीज़ें होनी चाहिए आपके पास, तभी आप स्टार्ट ले सकते हो। इसके अलावा एक मेजर चीज़ ये है कि जहाँ पे आपका कंप्यूटर रखा हो, एक अच्छा सा टेबल हो, एक अच्छी सी रिवॉल्विंग चेयर हो, यानी कि दो बंदों का सेटअप अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। क्योंकि जब भी आप प्रोजेक्ट हंट करने लगते हो ना, तो जो कंपनी होती है वो कहती है भाई हमें अपना सेटअप दिखाओ, आप ऐसे वैसे तो कोई नहीं हो ना, आप अपना सेटअप दिखाओ कि आपके पास सेटअप कैसे है। तो आपको अपना सेटअप दिखाना पड़ता है कि आपके पास कंप्यूटर है, हेडफोन है, वेब कैम्स हैं, हर चीज़ आपके पास अवेलेबल है, आपके पास अच्छा इंटरनेट कनेक्शन है, आप उनको मतलब धोखा नहीं दोगे, बीच में छोड़ोगे नहीं। अब होता क्या है कि बेसिकली हम एशियंस हैं भाई, हमारा जो इंटरनेट प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा होता है। तो बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट मैंने ऐसे देखे हैं जो हाथ से निकल जाते हैं सिर्फ इंटरनेट प्रॉब्लम की वजह से। जैसे ही हमारे ट्रायल स्टार्ट होते हैं तो हमारा इंटरनेट लैग करने लग जाता है और कंपनी भाग जाती है, एजेंसी हमारे हाथ से निकल जाती है। तो इस वजह से इंटरनेट कनेक्शन बहुत ही तगड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। आपके पास कंपनी की जो वेबसाइट है वो भी आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी, जो dispatch software है वो भी कंपनी प्रोवाइड करेगी। dispatch software को आप क्या कह सकते हो, पोर्टल भी कह सकते हो जिस पे आप dispatching करती हो। ये सारी चीज़ें आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। अब आते हैं मेन सवाल पे कि भाई एल एल सी चाहिए कि नहीं चाहिए।
पेमेंट गेटवेज कौन से होने चाहिए? तो यहाँ पे दो सूरतें आती हैं कि आपको एल एल सी चाहिए नहीं चाहिए, आपको पेमेंट गेटवेज कौन से चाहिए, क्योंकि आपने यू एस ए से पेमेंट मंगवानी है तो उसके लिए आपको पेमेंट गेटवे तो साफ ज़ाहिर चाहिए चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें जो आपकी एल एल सी और पेमेंट गेटवेज हैं, ये दो चीज़ों पे डिपेंड करती हैं। पहली बात ये कि आपने प्रोजेक्ट कैसे हंट किया, आपने उसको बताया कि आप एशियन हो, आप पाकिस्तान में बैठे हो, आप इंडिया में बैठे हो, या आपने उसको नहीं बताया। अगर आपने उसको बताया कि आप पाकिस्तान में बैठे हो या फिर इंडिया में बैठे हो और वहाँ से आप सर्विस दे रहे हो, तो फिर एल एल सी और पेमेंट गेटवे की कोई ज़रूरत नहीं है। देखो, आप जब उसके साथ ना सिंपल चल रहे हो, ठीक है, आप उसको सीधा सीधा सच बता रहे हो कि भाई मैं एशिया में बैठा हूँ, मैं यू एस ए में नहीं बैठा, ठीक है, मुझे जो पेमेंट चाहिए वो पी के आर में या फिर I N R में या जो भी करेंसी है एशिया की, मुझे उसके अंदर चाहिए, ठीक है, मुझे यू एस डी नहीं चाहिए, ठीक है। तो सिंपल आपको जो अपना बैंक है उसमें पेमेंट आ सकती है, कोई मसले वाली बात नहीं है। सेम वही एल एल सी की बात हुई होगी, अगर आप यू एस ए के अंदर बैठे ही नहीं हो तो आपको एल एल सी की क्या ज़रूरत। एल एल सी तो आपको तब चाहिए ना जब आप उनको बोल रहे हो कि भाई मैं यू एस ए के अंदर बैठा हूँ, ठीक है, अब आपको एल एल सी चाहिए, क्योंकि वो पूछेगा कि भाई आप रजिस्टर्ड हो कि नहीं। यू एस ए के अंदर आप छोटा से छोटा भी काम कर रहे हो ना, आपको एल एल सी होना लाजिम है। तो अगर आप बोल रहे हो कि भाई मैं पाकिस्तान में बैठा हूँ या फिर इंडिया में बैठा हूँ और वहीं से आपको dispatch सर्विस दूंगा, तो आपको एल एल सी की भी ज़रूरत नहीं है, आपको किसी पेमेंट गेटवे की ज़रूरत नहीं है। अब दूसरे नंबर पे आता है कि अगर आप कहते हो कि भाई मैं यू एस ए के अंदर बैठा हूँ, मेरी जो कंपनी है वो यू एस ए के अंदर है, मैं यू एस ए में बैठा हूँ और आपको सर्विस दे रहा हूँ, मैं कोई एशियन नहीं हूँ, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपको एल एल सी भी चाहिए और पेमेंट गेटवे भी चाहिए। क्योंकि जब आप उसको बोलोगे कि भाई मैं यू एस ए के अंदर बैठा हूँ और आप उसको पेमेंट के लिए दे रहे हो पाकिस्तान या फिर इंडियन बैंक अकाउंट, तो बंदा उधर ही पकड़ लेगा आपको, आपकी पहली पेमेंट ही क्लियर नहीं होगी। वो कहेगा भाई आप हो यू एस ए के अंदर, आपकी कंपनी यू एस ए की है और आप मुझसे पेमेंट कहाँ ले रहे हो, इंडिया या फिर पाकिस्तान के बैंक के अकाउंट के अंदर। तो यहाँ पे मसला बन जाता है, यहाँ पे इशू क्रिएट हो सकता है। तो सिंपल अगर आप उसे बोल रहे हो कि आप यू एस ए में बैठे हो तो आपको पेमेंट गेटवेज भी कौन से चाहिए, यू एस ए के चाहिए, और आपको एल एल सी भी चाहिए, क्योंकि छोटे से छोटा काम भी यू एस ए के अंदर बगैर एल एल सी के नहीं हो सकता। तो एल एल सी भी आपको करानी पड़ेगी, आपको पेमेंट गेटवे भी कराना पड़ेगा। अब एल एल सी का कितना खर्चा है, सस्ती से सस्ती आपको एल एल सी भी कितने की मिलेगी, चार सौ से पाँच सौ डॉलर की मिलेगी, ठीक है। और अगर वहीं पे हम पेमेंट गेटवेज की बात करें तो ज़िल ऐप हो गया या फिर कैश ऐप हो गया, इस तरह की जितने भी आपके पास आ जाते हैं, हाँ पेपल के अंदर भी आप ले सकते हैं।
वाइज के अंदर भी ले सकते हैं, स्ट्राइप के अंदर भी ले सकते हैं, मर्क्यूरी के अंदर भी ले सकते हैं। लेकिन इन सब के लिए आपको एल एल सी चाहिए और I T I N number होता है वो भी आपको चाहिए। तो तभी आप ये सारे बैंक अकाउंट्स क्रिएट कर सकती हो, तभी आप पेमेंट ले सकते हो सेफली, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक इशू आ जाता है। तो बेहतर ये है कि आप उनको पहले दिन से बताओ कि हम पाकिस्तान या फिर इंडिया या फिर एशिया की जिस भी कंट्री में बैठे हो, आप अपनी वही नेशनैलिटी बताओ। आप उनको कहो कि हम आपको क्या देंगे, रिमोट वर्क देंगे, हम आपको क्या देंगे, घर बैठ के सर्विस देना चाहते हैं dispatch की। तो इसके बदले होगा क्या, मैं मानता हूँ कि जो आपका प्रोजेक्ट है वो थोड़ा सा मुश्किल मिलेगा, यहाँ पे चांसेस एटी ट्वेंटी हो जाते हैं। अगर आपको पहले प्रोजेक्ट हंड्रेड परसेंट मिल रहा था कि आप यू एस ए में बैठे हो, तो आप एटी परसेंट चांसेस हो जाएंगे, क्योंकि उनको पता है कि बंदा यहाँ पे मौजूद है ही नहीं, उसकी कंपनी एल एल सी नहीं है। तो यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट चांसेस कम हो जाते हैं और एटी परसेंट रह जाते हैं कि आपको प्रोजेक्ट मिलेगा। पहला तो इसका नुकसान ये हो जाता है अगर आप उनको कह रहे हो कि आप एशियन हो। दूसरा नुकसान ये हो जाता है कि जब आप कहते हो कि एशियन हो तो उनको समझ लग जाती है कि भाई अगर हम इनको थोड़ा सा कम भी पे करें ना तो ये गुजारा कर लेंगे, क्योंकि हम एशियंस हैं ही ऐसे, हमें थोड़ी सी अगर लालच मिल जाए ना तो हम वो काम कर लेते हैं कि भूखा बैठने से तो ये अच्छा है ना, फिर थोड़ा बहुत मिल रहा है। तो वो अगर पहले आपको टेन डॉलर्स पर आवर दे रहा था, अब वो आपको seven to eight dollars per hour का हिसाब देगा, वो भी इनफ है, कोई मसले वाली बात नहीं है। अब ये दो चीज़ें होंगी, एक तो प्रोजेक्ट थोड़ा मुश्किल से मिलेगा और दूसरा क्या होगा, आपका थोड़ा सा रेवेन्यू कम हो जाएगा। लेकिन इसके फ़ायदे बहुत हैं। आप एल एल सी के झंझट से बच जाओगे, आपको कोई भी पेमेंट गेटवे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पेमेंट गेटवे जितने भी हैं आजकल बैन हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि कुछ फ्रॉड भी चल रहे हैं, कुछ स्कैम्स भी चल रहे हैं, तो इस वजह से वो सारे पेमेंट गेटवेज ब्लॉक हो रहे हैं। अब ऐसा ना हो कि आपकी सैलरी आए और वहीं पर स्टक हो जाए, तो इस वजह से बेटर है कि आपको थोड़ा काम लेट मिलेगा, थोड़ा सा सस्ता मिलेगा, लेकिन एक्यूरेसी होगी उसमें। आप अपने जो कंपनी है, जो एजेंसी है, ठीक है, ट्रांसपोर्ट की, आप उनको सच बोल के काम ले रहे हो, ठीक है, तो कल को कोई भी मसला हो आप उनके साथ सीधे रहोगे, आप उनके पास ये नहीं होगा कि आप किसी झूठ बोल के आप उनसे काम ले रहे हो। तो इस वजह से प्रेफर करो कि आप एशियन बन के ही बात करो ताकि मसलों से बच सको, थोड़ा सा रेवेन्यू कम जनरेट हो लेकिन किसी भी पेचीदगी से, किसी भी कॉम्प्लिकेशन से बच जाओ। तो इस वजह से मैं यही सजेस्ट करूँगा कि भाई थोड़ा कमाओ लेकिन हलाल कमाओ, झूठ बोल के ना कमाओ, तो ज़्यादा बेटर है। और इसकी सबसे बड़ा एडवांटेज ये भी हो सकता है कि जो आप एल एल सी पे चार पाँच सौ डॉलर लगाने थे वो भी आपके पास बच जाते हैं। तो जो स्टार्टअप लेना चाहते हैं कम इन्वेस्टमेंट में, उनके लिए बेस्ट है, वो बताएं कि भाई हम एशियंस हैं, हम यू एस ए के अंदर नहीं बैठे। तो अब हम मेन बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। देखो भाई, एक कंप्यूटर, एक अच्छा सा इंटरनेट, ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बोली, टेबल चेयर, ये सारा मिला के आपका एक से डेढ़ लाख का खर्चा हो जाता है।
मैक्स बता रहा हूँ, इससे ऊपर नहीं जा सकता। कंप्यूटर भी अच्छे से बन जाता है, माइक्रोफोन भी मिल जाता है, टेबल चेयर है, कोई मसले वाली बात नहीं है, वेब कैम तो बहुत ही सस्ता मिल जाता है। तो मैक्स जो आपका ख़र्चा हो सकता है अच्छे से अच्छे कंप्यूटर पे, अच्छे से अच्छे सेटअप पे, वो एक से डेढ़ लाख का है। लेकिन अगर आप उसको कहते हो भाई मैं यू एस ए के अंदर बैठा हूँ, तो यहाँ पे थोड़ा सा मसला आएगा, आपको वी पी एन भी लेना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप उससे कह रहे हो कि भाई मैं यू एस ए में बैठा हूँ तो आपको प्रॉपर लोकेशन चाहिए यू एस ए की। अब अगर आप से यू एस ए कह रहे हो तो फिर आपको डायलर भी प्रॉपर चाहिए जो कि महंगा मिलेगा एक नॉर्मल डायलर से, ठीक है, जिसको आपका I P static भी रखना होगा। I P static के लिए फिर आपको वी पी एन थोड़ा अच्छे वाला लेना होगा, तो यहाँ पे आपका थोड़ा सा खर्चा बढ़ जाएगा। फिर आपको एल एल सी भी जनरेट करवानी पड़ेगी, एल एल सी का चार से पाँच सौ डॉलर का भी खर्चा आ जाएगा। तो ये टोटल मिला के आपका आलमोस्ट आलमोस्ट बन जाएगा कोई चार एक लाख, तीन से चार लाख, ठीक है, अगर आप उनको कहते हो कि भाई आप यू एस ए के अंदर बैठे हो। फ़र्क सिर्फ इतना पड़ेगा, पहले वो आपको दस डॉलर दे रहे थे एक घंटे का, अब वो आपको अगर आप पाकिस्तान में बैठे हो तो आठ डॉलर देंगे पर आवर का, सिर्फ दो डॉलर पर आवर का आपको फ़र्क पड़ेगा। लेकिन अगर आप उसको बताते हो कि आप एशियन हो तो स्टार्टअप लेने में काफ़ी आपको फ़ायदा हो सकता है। तो मैं यही कहूँगा, अगर आपका स्टार्टअप है, आपके पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, एक से डेढ़ लाख के अंदर ये काम स्टार्ट करना चाहते हो तो बेस्ट है उनको बताओ आप एशियन हो, आप एल एल सी ज़्यादा चीज़ों से बच जाओगे। लेकिन अगर आप ज़्यादा कमाना चाहते हो, आप चाहते हो पहले महीने से मेरा रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट हो, तो भाई एल एल सी बनवा लो, फिर चार से पाँच लाख, मैक्सिमम चार लाख, पाँच लाख तक भी नहीं जाएगा, चार लाख के अंदर आपके सारे काम हो जाएंगे, एल एल सी भी बन जाएगी, पेमेंट गेटवे भी बन जाएगा, सारा कुछ हो जाए चार लाख के अंदर। तो ये था आपकी मर्ज़ी, आप एक लाख लगाते हो कि चार लाख लगाते हो, सिंपल आपकी है। लेकिन आप जितना भी खर्चा करो ना, आपके एक महीने की मार है। अगर आप एक लाख इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है, और आपको मिल रहा है आठ डॉलर पर आवर का हिसाब, तो एक बंदा कितना कमा सकता है? बहुत ज़्यादा कमा सकता है, सोलह से सत्रह सौ मेरे ख्याल में डॉलर एक बंदा कमा सकता है अगर वो आठ से नौ घंटे की शिफ्ट लगाए। तो आप हिसाब लगा लो कितना बनेगा। आप इजीली अपनी इन्वेस्टमेंट को एक महीने के अंदर निकाल सकते हो और प्रॉफिट भी ले सकते हो पहले ही महीने। तो ज़्यादा कोई मसले वाली बात नहीं है, इतनी कोई लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं है। एक से डेढ़ लाख अभी के दौर में तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। डेढ़ दो लाख का तो आपका मोबाइल होता है जो आपने अपनी पॉकेट में रखा होता है, किसी काम का नहीं होता, mostly non P T I होता है। तो भाई कर लो इन्वेस्ट, अभी भी टाइम है, इस चीज़ में आ जाओ, सैचुरेशन नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूँ आ जाओ। कल को यही बंदे बैठ के कोर्स बेच रहे होंगे, ठीक है। अभी जो कर रहे हैं ना काम, जैसे इसमें सैचुरेशन बढ़ जाएगी तो वो काम छोड़ देंगे, फिर वो कोर्स बेचने लग जाएंगे। तो इससे बेटर है कि आप अभी सीखो, यही चीज़ें हैं, इससे कोई बढ़ के चीज़ नहीं है। अभी एक तो लेक्चर हमारे रहते हैं, कुछ चीज़ें जो हमारी मिस हो गई हैं वो मैं आपको कवर करा दूँगा। साथ साथ काम स्टार्ट करो, बहुत फ़ायदा है और ये हलाल रिज़्क है, आप कमाना शुरू करो। उम्मीद करता हूँ कि आपको लेक्चर पसंद आ रही होंगी, आप इंजॉय कर रहे होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।